हेलो दोस्तों मैं तिलसाथ एमद आपके लिए लेकर क्या हूँ एक और नहीं वीडियो तो आज हम बात करने वाले हैं फुल ओवर्वियो ओफसाइट इन एचरफ जी हाँ जैसे कि आपको पता होगा कि हमने अभी एक न्यू एचरफ की पहले स्टार्ट की है और उसमें अगर आपने अभी तक किस तरीके से आपको एचरफ की प्रोफाइल किस तरीके से क्रियेट करते हैं साथ के साथ कैसे प्रोफाइल के ऊपर है और एचरफ की प्रोफाइल के ऊपर आने के बाद जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में आके देखा था कि क्रियेट के अंदर आकर कि अपनी जो वेबसाइट है उसको कनेट किया था मैनोली और गूगल सच कंसोल के द्वारा अब हम बात करते है कि इस और होता हैicaçãoा डूमें रेटिंग जैसा कि आपने मोश बार के अंदर देखा होगा कि उसमें डी ऐ और पी ए होता है ऐसी हर बैके यहद turb के बैकलिंक्क तो यहाँ पर है TO टोटल आपके 131 है, टोटल अल्टाइम अभी 275 थे, लेकिन कुछ आपके जो बैक लिंक्स हैं यहाँ पर यहाँ पर डिलेट हो चुके हैं, यानि वो लोस्ट हो चुके हैं, लोस्ट होने के बाद यह आपके 131 ही आपके बैक लिंक बाकी है, अब बात करते हैं, रेफरिंग कीवर्ड मेंं यां वो लॉस्τη हो चुके हैं, बात करते हैं, वो लॉस्ट हो चुके हैं, बात करते हैं, गेप ही वेबसाइट चलाते हैं, त उस उसको keyword कौन कॉंसर उस पर create और उस पर traffic कितना है वो सारी चीज़े यहां पर आपकी show करती है अब बात करते हैं यहां पर नीचे आते हैं matrix के अंदर general profile के अंदर तो यहां पर matrix के अंदर आएंगे तो देखेंगे यहां पर matrix में आपको यहां पर show कर जाएगा कि आपके जो graph है वो आपका किस तरीके से है एक एक चीज़ यहां पर आपको रंग के साथ दिखाए देगी यह green के साथ यहां orange के साथ organic traffic value यहां पर देखेंगे थोड़ा सा light orange है organic pages की बात करें तो यह थोड़ा देखेंगे आपकी इसका color yellows का है ठीक है यहां पर आपका यहां पर graph के अंदर यहां show कर रहा है ठीक है पेट तो आपके नहीं होंगे अगर crawl pages की बात करें तो crawl pages आपके यहां पर show कर जाएंगे कि आपके pages जो हैं कितने crawl हो चुके हैं website के यहां पे section आ चुक है मैं domain rating को close कर देता हूं तो यहां पर आपका देख सकते हैं यह आपका आ गया है crawler pages के उपर ठीक है तो कितने crawl pages है 128 आपके जो pages है वो crawl हो चुके हैं तो यहां पर इस तरीके से आप अपनी website पर crawl pages चेक कर पाएंगे अब बात करते हैं organic keyword की तो यहां पर देख सकते हैं और organic keyword है यहां पर keyword कोई भी stable नहीं होता यह आपके up and down चलते रहते हैं backlink आपके stable नहीं होते हैं यह भी आपके up and down चलते रहते हैं अब बात करते हैं यहाँ पर right side में तो right side में देख सकते हैं traffic location को कुछ नहीं दिखा रहा है referring domain की बात करें तो 19 जो referring domain है यह आपके followed है और 10 है वो not followed है ठीक है followed और not followed क्या होता वो आप हमारे playlist के अंदर जाकर चेक आउट कर लीजेगा आपको playlist के अंदर मिल जाएगा बात करते हैं backlink के लिए तो backlink आपका यहाँ पर देख सकते हैं not followed 70 है no follow की बात कर तो 70 UGC आपके 2 है sponsored आपका एक भी नहीं है यह आपका कोई भी paid backlink नहीं है अब बात करते हैं UR और DR के इसाफ से अगर UR और DR के इसाफ से बात करें तो 10 से लेकर 19 के जो आपके UR है उसमें आपके जो backlink है वो आपके 2 है यह यह 1.5% बाकि आपके जितने 29 यह UR less than 10 है अब बात करते हैं DR की तो DR की बात करें 0 से 9 तक 28 है 10 to 19 10 22 29 10 और 32 39 यह तो यह आपके DR के उपर relate करता है कि कि किस तरीके से आपके DR के जो pages पर आपने जो link create किये हुए वो आपके किस तरीके से है यहां बात करें 62 69 47 सबसे highest value जो आपके DR की है वो 62 69 है वो सबसे तरा backlink भी इसी पर create है यहां पर बात करें तो यहां पर organic pages के उपर आते हैं यहां पर organic pages यहां पर देख सकते 0 दिखा रहा है अभी अब बात करते हैं यहां पर crawling pages की जो 128 crawling pages है वो आपके अंदर अगर देखें तो 200 code जो आपका 200 इसका मतलब होता है यह जो coding system है 200 यह ठीक 402 जो pages है वो 6 है 404 की बात के तो एक page ऐसा है website के अंदर जो आपका एक include है 404 यानि वो exist नहीं करता आपकी website के अंदर 4XX से other clients की बात करें तो यानि 4XX किसी और website के जो URL है वो आपकी website में connected है या नहीं connected है तो वो 0 है 5XS से server जो होती है वो भी आपके देख सकते है 0 है तो आपको next जो वीडियो में बताएंगे वो बाताएंगे कि page inspect ये आपका एक देख सकते है page inspect कैसा होगा ये site structure किस तरीके स होता है तो ये सारी चीज़े आपको मिल जाएगी आपको next वीडियो में अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको like कीजे, share कीजे, comment कीजे औ ताकि आपको आने वारी सभी वीडियो की notification time to time मिलते रहे, साथ के साथ सैमरेज की आपको playlist हमारी वीडियो के अंदर मिल जाएगी और Google Search Console की भी, अगर आपने अभी तक हमारी November के new review update नहीं देगा तो उसको जाकर गया भी check out कीजे, आपको हमारे Google Search Console update की playlist के अंदर वो वीड की वीडियो में सिर्फ इतना ही, अब मिलते हैं आपको next वीडियो में तक तक के लिए thank you